दिये गए व्यन्जक यानिकी expression को लिखने के लिए जोड के सहचरिनियम का प्रयोग करें और यहाँ पर कुष्ठक यानिकी parenthesis में 77 जमाद 2 है और उसके बाद है जमाद 3. दोनों व्यन्जकों को सरल करके ये प्रदर्चित करें कि इनसे समानुत्तर प्राप्त होता है तो जोड का सहचरिनियम यानिकी associative law of addition का मतलब है कि आप इन तीनों संख्याओं को किसी भी क्रम में लिख कर जोड सकते हैं। मैं इसे और विस्तार से समझा देता हूँ। प्रश्ण में 77 जमाद 2 कोश्ठक में लिखा गया है और उसके बाद जमाद 3 लिखा गया है। यहाँ पर कोश्ठक का मतलब है कि 3 को जोडने से पहले 77 में 2 जोडें। तो हल करने के दौरान हम कोश्ठक में दी गई संख्याओं को पहले हल करेंगे तो 77 जमाद 2 हुए 89 तो इस प्रकार कोश्ठक में दी गई संख्याओं का जोड 89 है। और उसके बाद यहाँ जमाद 3 लिखा हुआ है 89 जमाद 3 हुए 82 तो इस वेंजग का उतर 82 है। हमने प्रश्ट में दिये गए वेंजग को उसी रूप में हल किया है जिस रूप में ये लिखा हुआ था। लेकिन जोड के साचार नियम यानि की असोसियेटिव लौ आफ एडिशन के अनुसार इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चाहे हम 77 और 2 को पहले जोड़े या फिर 2 और 3 को पहले जोड़े हम इन्हें अलग-अलग क्रम में लिख सकते हैं अगर मैं इसे अलग तरीके से लिखूँ तो भी इस समान परिणाम ही मिलेगा अब मैं इस मेंजग को यहां अलग तरीके से लिख देता हूँ 77 जमा 2 जमा 3 अगर हम यहां कोई कोश्ठक ना लगाएं तो भी हमें यहीं परिणाम मिलेगा क्योंकि 77 जमा 2 जमा 3 होते हैं 82 लेकिन Associative Law of Edition के नुसार मैं इसे एक और तरीके से 77 जमा कुष्ठक 2 जमा 3 कुष्ठक बंद के रूप में भी लिख सकता हूँ हम 2 और 3 को पहले जोड सकते हैं और उसके बाद इस जोड में 77 जमा कर सकते हैं आईए इसे कर के देखते हैं तो दो जमा 3 हुए 5 तो ये हो जाएगा 77 जमा 5 और 77 जमा 5 होते हैं 82 तो आप देख सकते हैं कि किसी भी करम में लिखने पर उत्तर 82 ही रहता है और यही जोड का साचर्य नियम यानि की Associative Law of Edition है